नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। वक्त है madhya pradesh की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, बीजेपी ने madhya pradesh की 5 लोकसभा सीट के लिए बुधवार को उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। इसमें विवेक बंटी साहू का भी नाम शामिल है, जो छिंदवाड़ा में मौजूदा कांग्रेस सांसद नकुलनाथ को टक्कर देंगे। पार्टी ने 2 मार्च को राज्य की 29 में से 24 सीट के लिए अपनी पहली सूची का ऐलान किया था। इसमें पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया का भी नाम शामिल था। वहीं विवादों में रहने वाली भोपाल की सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर को इस बार टिकट नहीं दिया गया है। आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, लोकसभा चुनाव में खंडवा सीट पर कांग्रेस के लिए प्रत्याशी का चुनाव करना एक चुनौती बन चुका है। भाजपा की ओर से 10 दिन पहले इस सीट से प्रत्याशी घोषित करने के बावजूद कांग्रेस की दूसरी सूची में खंडवा लोकसभा क्षेत्र का टिकट होल्ड पर है। ये स्थिति दिग्गज नेताओं के चुनाव न लड़ने से पैदा हो रही है। कांग्रेस की दूसरी सूची में भी खंडवा को लेकर अभी तक फैसला नहीं हो सका है। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, madhya pradesh के छतरपुर जिले में एक युवक ने घर आई नई नवेली भाभी को कट्टा यानी कि तमंचा उपहार में दिया। बाद में उसकी फोटो भी इंटरनेट मीडिया पर डाल दी। बता दें, 21 वर्षीय साहिल बंसल ने बड़े भाई की पत्नी यानी अपनी भाभी को कट्टा उपहार में देते हुए फोटो खिंचवाई। फोटो में भाभी भी देवर के साथ कट्टे को सामने की ओर ताने नजर आ रही है। वायरल फोटो के आधार पर सिविल लाइन थाने में आर्म्स एक्ट के तहत मामला दर्ज कर युवक को गिरफ्तार कर लिया गया है। कोर्ट में पेश करने के बाद उसे जेल भी भेज दिया गया। 21 वर्षीय साहिल बंसल के यहाँ हाल ही में बड़े भाई की शादी हुई थी। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, प्रदेश में गुरुवार से पीएम श्री पर्यटन वायु सेना और पीएम श्री धार्मिक पर्यटन हेली सेवा की शुरुआत होने जा रही है। इसका मकसद प्रदेश के पर्यटन गंतव्यों तक हवाई मार्ग से आवागमन आसान बनाना और दूर क्षेत्रों तक पर्यटन का लाभ पहुंचाना है। राजधानी में राजा भोज एयरपोर्ट पर स्थित स्टेट हैंगर पर गुरुवार दोपहर को एक राज्य स्तरीय कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जिसमें मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव इस सेवा का शुभारंभ करेंगे। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, 5वीं 8वीं बोर्ड परीक्षा में नकल वाला वीडियो इंटरनेट मीडिया पर वायरल होने के मामले में अब शिक्षा विभाग ने संज्ञान लेते हुए उन शिक्षकों पर तो कोई कार्यवाही नहीं की जो शिक्षक छात्राओं को नकल करवाते दिख रहे हैं, मगर उन शिक्षकों को जरूर निलंबन कर दिया है जिस शिक्षक जगमोहन रावत और रामरूप रावत ने परीक्षा केंद्र के अंदर नकल कराते हुए वीडियो बनाया था। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।